देखिए दोस्तों, यहाँ ले लेंगे बादाम और इनको कर लेंगे कटिंग, क्योंकि ये बादाम को हम काट लेंगे और चार टुकड़ों में काट लेंगे बादाम। और ये बादाम ले ले रहे हैं और आज है उनतीस तारीख तो ये है। तो आज सकट है, जिस, जिसके यहाँ सकट की पूजा होती है, पूजा कर ले। हमारे यहाँ तो सिर्फ़ लड्डू बनते हैं तो मैं लड्डू बनाऊँगी और लड्डू भी स्पेशल बनाऊँगी। ऐसे लड्डू आप तलक नहीं देखे होंगे कि किस तरीके से लड्डू बनाएँ मैंने। और देखिएगा इस तरीके से आप बना सकते हैं लड्डू। और ये सर्दियाँ शुरू होते ही ये वाले लड्डू बना लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा सभी के लिए। बुज़ुर्ग, जो बुज़ुर्ग हैं और बच्चे हैं, जो भी हैं, वो खा सकते हैं। तो इस तरीके से इस बादाम को काट लेंगे हम, जो है आपके पास। क्योंकि बादाम अगर महीन ज़्यादा करोगे तो जब हम फ्राई करेंगे तो वो जल जाएँगे, इसलिए मैं इस तरीके से मोटे मोटे बादाम काटे दे रही हूँ। तो देखिएगा तो यहाँ काजू भी काट लूँगी और काजू के टुकड़े हैं ये। तो बस मैं तीन टुकड़े करूँगी, ज़्यादा छोटे नहीं करूँगी। और जहाँ तक है, और ये मखाने में ले लिए हैं और इनको मैं फ्राई क्या ग्राइंडर से इलायची डाल के इनको ग्रेट कर लूँगी। तो देखिएगा ये मखाने, इस तरीके के ये मखाने कर लिए हैं मैंने और यही चाहिए मुझे, वैसे सजे मखाने नहीं चाहिए मुझे। इस तरीके के मैंने मखाने कर लिए और ये इलायची मैंने। तो यहाँ ले लिया है मैंने तिल और तिल को मैं ये इस तरीके से मैं करे ले रही हूँ तिल। और ये सफ़ेद वाला तिल है जो आता है, एक तो काला रहता है, उसको धुलो फिर साफ़ करो और कूटो तब ये साफ़ होता है, ये साफ़ ही आता है तो मैं इसको भून लूँगी। तो इसको अच्छी तरीके से भून ले रही हूँ मैं और इसको जलने नहीं देंगे और ये तिल बहुत जल्दी भुन जाता है तो मैं इसको अब हटा दूँगी। फिर से कढ़ाई रख दी है मैंने और यहाँ बहुत जल्दी जल्दी काम तो यहाँ मैंने डाल दिया है रवा। तो रवा को भी भून लूँगी अच्छी तरीके से चलाते हुए और इसको भी नहीं जलने दूँगी और अच्छी तरीके से भुनूँगी इसको। और देखिएगा, ऐसे ही मैं भुन पाऊँगी। तो यहाँ ले लिया है मैंने चावल का आटा तो चावल के आटे को भी भून लूँगी मैं। और ये आपको लग रहा होगा वो ये, और मैंने चावल का आटा पिसा के रख लिया था तो मैं चावल के आटे को भी अच्छी तरीके से भून लूँगी। और ये सब चीज़ें भुन के मैं रख के ले रही हूँ। तो देखिएगा तो देखिएगा ये भुन गया है तो उसी कढ़ाई में ले लिया है मैंने घी। और दोस्तों मैं बैठ गई हूँ स्लब पे क्योंकि इतनी देर मैं खड़ी नहीं हो पाऊँगी। तो ये मेरा इंडक्शन टूट गया है तो मैं स्लब पे बैठी हूँ। तो दोस्तों यहाँ बहुत टाइम हो गया है, आप समझ सकते हो कि पहले तिल भुना, फिर वो रवा भुना और फिर चावल का आटा भुनने में कितना टाइम लगता है। तो यहाँ ले लिया मैंने देसी घी और ये मैं डाल दूँगी। तो यहाँ ये सामान भुनूँगी मैं, जो मैंने कटिंग करके रखा है। तो यहाँ मैंने डाल दिया है सबसे पहले गोंद। तो देखिएगा इसको मैं भून लूँगी, अच्छी तरीके से ये फूल जाएगा। और ये इसको इस तरीके से भुनेंगे तो इसके अपने आप ही फूले टाइप के निकल आएँगे। तो देखिएगा, और इसको मैं घुमाते हुए भून लूँगी अच्छी तरीके से। अगर ऐसे निकालेंगे तो ये कच्चा रह जाएगा तो ये चिपकने लगेगा तो ये कुट नहीं पाएगा क्योंकि इसमें थोड़ा सा कच्चापन रह गया है। तो मैं दो पलटे से लेके इसको ऐसे इस तरीके से भून रही हूँ। इसी तरीके से आप भी गोंद को भून सकते हैं। ये गोंद चाहे जहाँ मिल जाता है जिस भी दुकान पर पर बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए। तो देखिएगा, इसको भी भून लिया है मैंने और अच्छी तरीके से भून लूँगी मैं। निकाल लूँगी अच्छी तरीके से, आप भी इसी तरीके से निकाल लें। अभी इसी घी में मैं डाल दूँगी ये काजू जो टुकड़े करके डाले हैं तो मैं इसको भी थोड़ा सा भून लूँगी और इस तरीके से। तो देखिएगा, ये भी मैं भून लिया है मैंने काजुओं को और ज़्यादा फ्राई नहीं किया है। और इस तरीके से मैं भून के इसको निकाल लूँगी। तो देखिए, ज़्यादा चूरा बनाएँगे तो यहाँ जल जाएगा कढ़ाई में। ये मैंने ज़्यादा चूरा नहीं बनाया है, फिर भी टूट गया है। तो इस तरीके से हम भून लेंगे इनको। अब मैं डाल दूँगी इसमें ये जो मैंने बादाम काटे हैं तो मैं इनको भी फ्राई कर लूँगी हल्का सा। दोस्तों, ये वाले जो लड्डू लड्डू बनाएँगे ना, एकदम अलग स्टाइल में रहेंगे तो देखिएगा। तो दोस्तों, यहाँ मैंने किशमिश में ज़्यादा डाल दूँगी। तेल की क्वांटिटी कम रखें और किशमिश को ज़्यादा रखें, क्योंकि जैसे ये किशमिश फूल के चल रही है ना, बाद में कड़वाने लगती हैं तो मैं इसको तेल में घी में ज़रूर फ्राई कर रही हूँ। लेकिन ये घी की क्वांटिटी कम रहेगी, जैसे ये फूल रही है तो ये कड़ू ही हो जाएगी, बाद में कड़वाएगी। तो इनको फ्राई भी कर लें और ये फूले भी ना, इस तरीके से हम किशमिश को फ्राई कर लेंगे इसमें। और ये दोस्तों देखिएगा, ये है चाशनी। आपको याद होगा जो जलेबी बनाई थी तब मैंने कलर डाल दिया था और ये बहुत ही गाढ़ी चाशनी है। और इसी तरीके की चाशनी आप बना लें, गाढ़ी चाशनी, और उसमें कलर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही सादा चाशनी बना सकते हैं। और ये मैंने छुआरे भून लिए थे, इसकी वीडियो स्क्रिप्ट हो गई है तो ये देखिएगा, ये चाशनी कितने अच्छे से आ रही है खोल के। और ये देखिएगा तो इस तरीके से आप बना लें बना लें और ज़्यादा गाढ़ी ना करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें मिलानी हैं। तो इसमें डाल दिया मैंने सौंठ पाउडर, आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल दें। मैंने घर का नहीं है पिसा, मार्केट का है तो मैं इसमें क्वांटिटी बढ़ा दूँगी थोड़ी।
इस तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से, क्योंकि इसमें गांठी ना रहे ये सौंठ पाउडर की। देखिएगा, और ये अब गैस को करेंगे हम कम, बहुत कम गैस कर देखिएगा, खोल आ गया है। और इलायची पाउडर डाल देंगे हम इसमें। आपको मैं दिखाती जा रही हूँ। और अब ये छुआरे हैं, वो छुआरे डाल देंगे इसी में चाशनी में। और गैस अभी हमने बंद नहीं की है, तो यहाँ मैं ये डालती जा रही हूँ। थोड़े से छुआरे पहले डाल लें तो पक जाएँगे। अब ये जो गोंद है ना, उसको डाल देंगे। ये पीस दिया है, जो हमने फूला बनाया था तो वो ये गोंद को पीस दिया है। तो इसको चलाते हुए पका लेंगे। जो ये तिल है, जो तिल पकाया है मैंने, और उसकी क्वांटिटी करीब मैंने 250 ग्राम डाल दिया है तिल। तो इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग डाल लें, पर तिल अच्छा रहेगा। और ये आधा किलो गोला है, तो ये भी मैंने ये फ्राई नहीं किया था, तो ये इसको भी डाल दूँगी मैं। और ये जो मखाना का वो बुरादा बनाया है वो है, वो भी डाल के मैं इसको भी मिक्स कर लूँगी, क्योंकि ये चीज़ें थोड़ी सी पक जाएँगी तो ज़्यादा सही रहेगा। और ये मखाने का बुरादा भी इसमें फूल जाएगा अच्छी तरीके से, ये अब चॉप कर लेगा ये। तो ये देखिएगा, इसको मैं मिक्स कर दूँगी और गैस इस टाइम में बंद कर दी है। तो देखिएगा, ये एकदम मैंने मिक्स कर लिया है ये, और इसको इसी तरीके से मिक्स कर लें। तो आपको अभी देखने में कितना अच्छा लग रहा होगा ये। इसी तरीके से आप इसको जमा भी सकते हैं और इसके लड्डू भी बना इसको मैं थाली में पलट लूँगी, क्योंकि कढ़ाई अभी गर्म है तो इसको परात में पलट देंगे हम, और ये जम ना जाए इसलिए हम इसको परात में पलट लेंगे। देखिएगा, इसको ले जाएँगे। अब गर्म ही गर्म इसके लड्डू बनेंगे पानी लगा के, क्योंकि हाथ जल जाएँगे, क्योंकि ये वाले जो लड्डू होते हैं थोड़े से गरम गरम ही बनते हैं, तो गरम गरम लड्डू बनाएँगे। तो देखिएगा, और ये मैं जो रवा के लड्डू बनाऊँगी उसके लिए चाशनी रखे दे रही हूँ उसी कढ़ाई में। ये एक गिलास पानी ले लिया है और एक किलो चीनी और डाल दूँगी इसमें। मैंने एक किलो चीनी मंगाई थी तो वो डाल दी है इसमें। की चाशनी और बनाएँगे। और एक किलो चीनी की चाशनी बनाने के लिए एक गिलास पानी कम रहेगा, थोड़ा सा और डाला था मैंने, फिर उसकी चाशनी बना ले, नहीं तो ये जमी जमी हो जाएगी। तो देखिएगा, और देखिएगा मैं आ गई हूँ रूम में इधर तो ये गरम है तो अब मैं इसमें मक, जो काजू है और बादाम है, ये मैं डाल दूँगी। तो देखिएगा इस तरीके से और किशमिश डाल दूँगी क्योंकि अब मिलाएँगे हम, कढ़ाई में मिलाते तो दिक्कत होती तो अब हम इस तरीके से मिला लेंगे। ये जो बाद में मिलाएँ ये काजू वगैरह ये फ्राई किए हुए हैं तो बाद में मिक्स कर लें तो ज़्यादा सही रहेगा। तो ये अलग लड्डू अलग ही हैं, इन त, इस तरीके से लड्डू नहीं देखे होंगे। और मेवा वाले तो लड्डू बहुत सारी वीडियो पड़ी है और ये अलग स्पेशल लड्डू हैं, आप चाहे जिसको खिला सकते हैं। देखिएगा, इस तरीके से हल्का सा पानी लगा के, क्योंकि ये गर्म ही बांधे जाते हैं, हल्का सा लगाएँ पानी, क्योंकि तिल चिपक जाएँगे। एक बार लगा लें, फिर दोबारा नहीं लगाना पड़ेगा। तो देखिएगा, इस तरीके से हम लड्डू बाँध रहे हैं और टाइम हो गया है यहाँ, रात के बज रहे हैं दो। ये काम करते करते इतना टाइम हो गया था मुझे। तो यहाँ ये सबसे पहले मैं ये वाले लड्डू बाँध लूँगी। तो देखिएगा लड्डू बन चुके हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं और इतने ही खाने में टेस्टी हैं। तो यहाँ रवा में मैं डाल दूँगी गोंद तो ये भी लड्डू बाँध लूँगी मैं। तो रवा में डाल दिया है गोंद मैंने और ये वाले और ये डाल दिया है मखाना, इसमें भी डालूँगी मैं मखाना। और ये जो तिल बचे हैं, तिल भी डाल देंगे हम। मिक्स मेवा कर दी है मैंने, बादाम, काजू और ये नारियल और किशमिश। तो ये इसको भी डाल दूँगी ढेर सारी। तो ये भी मैं लड्डू की तैयारी कर ले रही हूँ। ये रवा के लड्डू बना रही हूँ मैं। और अब एक चीज़ और इसमें अलग से डालूँगी वो मैं आपको दिखाऊँगी कि वो टेस्ट के लिए। और ये सौंठ पाउडर डाल दूँगी मैं। और लड्डुओं में एक चीज़ नहीं देखी होगी आपने, मावा वगैरह नहीं देखा होगा, उसके लिए मैं एक चीज़ डालूँगी, वो है तो ये इलायची पाउडर और डाल दिया है मैंने इसमें भी। तो देखिएगा इसको मिक्स कर रही हैं, अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगी। और ये डाला है मैंने पिसा हुआ शक्कर और चाशनी भी पड़ेगी इसमें और पिसा हुआ शक्कर, क्योंकि ये चावल के आटे में और रवे में थोड़ा सा ज़्यादा मीठा लगता है तो मैंने यहाँ पिसा हुआ शक्कर, ये शक्कर पीस लिया था। और चाहे तो आप मार्केट से ले सकते हैं, बूरा मिल जाता है, बूरा कहते हैं। मेरे मेरे तो उससे आप ज़्यादा बूरा ले लेंगे, ज़्यादा सही रहेगा। शक्कर कितना भी मिला लो, लड्डू बना लो, कसकती है। तो उस तरीके से आप ज़्यादा बूरा है, तंगार वगैरह लगा लें तो ज़्यादा सही रहेगा।
तो देखिएगा, मैं चाशनी डाल दी है ये। चाशनी डालूँगी ये, और बूरा भी पड़ा था तो गरम गरम चाशनी डालेंगे तो उससे ये सील जाएगी और इससे लड्डू बंधने लगेंगे और ये गरम बहुत है दोस्तों तो इसको आराम से वो करें। मिल्क पाउडर और ये मिस नहीं हुआ था तो ये मिल्क पाउडर डाल रही हूँ मैं और इसको अच्छी तरीके से मम्मी मिला देंगे करीब सौ ग्राम के समथिंग। ये मैंने मिल्क पाउडर डाला है इसमें तो इसको भी मिक्स कर लेंगे और ये मावे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो ये मिल्क पाउडर डाल देंगे इसको।
थोड़ा सा दूध और ये गरम गरम दूध है तो इससे हम बनाएँगे अब लड्डू और इसके भी लड्डू बना ले रहे हैं, रवा के लड्डू भी बना लेंगे। यहाँ देखिएगा रवा के लड्डू अब बना चुके हैं, बन चुके हैं रवा के लड्डू। और इसी परात में डाल देंगे जो हमने चावल का आटा है, ये भून के रखा है, ये रवा के लड्डू बना दिए हैं। और आपको दिखाई दे रहा होगा बहुत गंदा हो गया है ये कारपेट। तो इसमें भी हम चाशनी डाल देंगे और जो चाशनी है इसको भी डाल देंगे अच्छी तरीके से। और इसमें जो भी सामान, ये तिल है, तिल डाल देंगे। चावल के आटे में भी हम तिल डालेंगे। जितना हमने रवा में डाला है उतना इसमें डाल देंगे। मखाना डाल दिया है हमने और ये गोंद रखा है, पूरा गोंद डाल देंगे इसमें। तो जितना हमने रवे के में डाला है सामान उतना ही हम इसमें डालेंगे, उतना ही जो मेवा का बनाया है वो जो मिक्स मेवा थी ये वाली खूब ढेर सारी डाल देंगे दोस्तों। और ये मैंने तीन तरह के लड्डू बनाए हैं और ये आपके पास शायद वीडियो सॉल्ट पाउडर डाल देंगे हम, तो इसमें भी डाल देंगे हम। रवा है वो सॉरी पिसी शक्कर है, मिल्क पाउडर है, इसमें भी डाल देंगे और ये भी लड्डू बना लेंगे दोस्तों। और इस तरीके से हम लड्डू बना ले रहे हैं चावल के आटे के। दोस्तों ये चावल के आटे के लड्डू बन के तैयार हैं। वीडियो को फुल वॉच करना, जो भैया दी नए चैनल को सब्सक्राइब लाइक कमेंट करना ना भूलें दोस्तों। जय माता दी।